कि अवामी इताद पार्टी जो है एक अल्टनेट्व के तोर पर उबर रही है जो मुझ कश्मीर में पैलर टो नेशनल कांफरंस और पिड़ी पे और अल्ट ट्रडिशनल पॉलिटिशन्स प्रडिटिकल पार्टी अब अवामी इताद पार्टी जो है अब मैदान में आ चुक और नहीं ठीड़ी इताद पर उन्ठिशनु आप कंटेट्चे को अब पिड़ी जो आप नॉर्ट इसकोर्ट इसके अधे हैं हमारा जो भी लैंड है ज्यातातर फॉर्इस्ट लैंड है या बाकी जो जो जग्रफिल कंडिशन्स हैं यहां पे उनको मत नजर रखकर हमें लेंड स्कूरिटी दी जानी चाहिए उसके लिए हम डिमांड करते हैं और बाकी जो हैं हमारे जॉब रइट्स हैं उन पे हम बात करेंगे और अपने हमारे मैनिफेस्टों में होगा इन्शाला हम जल्दी उसको भी इजरा कर रहे हैं तो कि नाराजगी पाल्सियों को लेकिए हमने कभी भी फुलिटिकल सेट अप में मेंडेट बहुत जरूरी नहीं होता है आपने देखा मैं पिछले बारा साल से और जब तीन सो सथर हुआ मैं एक ही स्पोक्सपरसं था एक ही आवाज थी जो कश्मीर की रिप्रेजेंटेशन कर की मैं एक सीनियर लीडर होने के नाते क्योंकि मैंने चोदा साल पीडिपी को दिये तो मेरा जो आपने कहा मेंडेट की कोई नाराजगी नहीं है लेकिन हमें सीनियर लीडरों को किसी को भी कंसेसमें नहीं लिया गया कहीं भी किसी बड़े सीनियर लीडर से बात नहीं की शुरुआत की कि हम कश्मीर की माइक्रास्कोपिक माइनाटी को रिप्रेजेंटेशन देंगे